हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको HPPSC के अंदर अपनी फ़ोटोज़ एंड Signature को अपलोड करनी है, कैसे उसका रिसाइज़ करना है, कैसे जो साइज़ है उसको एडजस्ट करना है, ठीक है, कैसे क्या पिक्सल रहेगा, सेंटीमीटर में कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो वो मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप और फुल प्रोसेस बताऊंगा। तो पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी फ़ोटो एंड Signature के रिगार्डिंग में, तो उसमें कुछ बच्चों को अभी भी प्रॉब्लम आ रही थी, तो उसी से रिलेटेड ये मेरी सेकंड वीडियो रहेगी। और मैं एक ऐसी साइट बताऊंगा जिससे कि आप अपने फ़ोटो जो है वो रिसाइज़ कर सकते हो और उसको HPPSC की साइट के अंदर अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्रोम पे जाना है और वहाँ पर सर्च करना है I am resizer dot com. I am resizer dot com पे जाने के बाद आपको इस साइट के ऊपर आ जाना है, ठीक है। तो इस साइट के ऊपर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि आ, आ, यहाँ पर अपना जो फ़ोटो है आप यहाँ पर रिसाइज़ कर सकते हो इमेज को इन सेंटीमीटर, मिलीमीटर, इंचेस या फिर पिक्सल में आप यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी फ़ोटो आपको रिसाइज़ करनी है सिंपल आपको यहाँ पर अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक कर देना है और जो भी विड्थ मांगी होगी, जो भी हाइट मांगी होगी इंचेस में, सेंटीमीटर में, मिलीमीटर में, पिक्सल में, वो आप यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। जो भी इसका फॉर्मेट मांगा हो, ठीक है, जो भी फॉर्मेट जैसे जेपीजी हो गया, जेपीईजी हो गया, पीएनजी हो गया, पीडीएफ हो गया, तो वो आप यहाँ से सिंपल चेंज कर सकते हो, ठीक है। जो भी फॉर्मेट आपको चाहिए होगा आप यहाँ से बना सकते हो, ठीक है। तो जो हमारा HPSSC है वहाँ पर आप देख सकते हो कि उसका जो साइज़ है वो है 3.5 इंचेस इंटू 4.5 जो होगी इसकी इंचेस जो होगी वो इसकी हाइट होगी, ठीक है। विड्थ रहेगी 3.5 और जो हाइट रहेगी वो रहेगी 4.5, ठीक है। तो सिंपल आपने फ़ोटो अपलोड के ऊपर क्लिक करना है और एक कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो विड्थ मांगी है वो है 3.5 और जो यहाँ पर हाइट होगी वो होगी आपकी 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो सेंटीमीटर में मांगा सब कुछ, ठीक है। तो इंचेस को भी हम सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे। तो जो हमारा जो हमारा यूनिट रहेगा वो उसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देते हैं पहले। फ़िलहाल मैं इसको इंचेस ही रखूँगा, आप इसको सेंटीमीटर कर लेना, ठीक है। तो सब कुछ सेट करने के बाद यहाँ पर आप ऊपर आ जाके और ऊपर यहाँ पर नेक्स्ट टू डाउनलोड के ऊपर यहाँ पर क्लिक कर दोगे, ठीक है। तो जैसे ही नेक्स्ट टू डाउनलोड करोगे तो ये डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। तो जो डाउनलोड हुई है वो उसका जो यहाँ पर आपको साइज़ यहाँ पर ये नीचे आओगे तो साइज़ दिखा देगा।
जितने भी प्रॉपर्टीज़ है वो सब यहाँ पर दिखा देगा, क्या इसकी विड्थ है, क्या इसकी हाइट है, क्या इसका फॉर्मेट है और क्या इसका साइज़ है, ठीक है। क्वालिटी भी बता देगा हाई है कि लो है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो कि इसका जो साइज़ है वो काफ़ी हाई है, ठीक है। तो हाई है तो इसको इसको लो करने के लिए आपको यहाँ पर ऊपर जाना होगा और ऊपर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा जिसमें कि फ़ाइल का साइज़ रिड्यूस करने को बोल रहा होगा, ठीक है, चेंज फाइल साइज़। तो जैसे भी चेंज फाइल साइज़ के ऊपर आप क्लिक करोगे तो जो भी आपका फ़ोटो होगा उसको आपने अपलोड कर देना है और उसको जो साइज़ है वो ऑटोमेटिक आपने सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपको साइज़ चाहिए होगा उसके बाद आपको नेक्स्ट टू डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे ही नेक्स्ट टू डाउनलोड के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ दिख रही होगी, जो भी इसकी विड्थ और हाइट रहेगी वो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये है हमारे पास। और जो फॉर्मेट है वो जेपीजी है और यहाँ पर साइज़ देख सकते हो कैसे साइज़ इसका कम हो गया है, ठीक है। साथ में अगर आपको साइज़ जो वो पिक्सल में चाहिए तो उसको भी मैं करके दिखा देता हूँ। तो जो पिक्सल की विड्थ रहेगी वो 110 रहेगी और हाइट चार एक सौ चालीस रहेगी, ठीक है। पिक्सल आपने फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर जेपीजी करके आपको पी डी पी आई करना है 200, ठीक है, डी पी आई 200 करना है और उसके बाद नेक्स्ट टू डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना। तो जैसे कि आप प्रॉपर्टीज़ देख सकते हो पिक्सल में आपने चेंज कर दिया है, जेपीजी हमारा फॉर्मेट रहेगा और जो साइज़ वो ट्वेंटी सिक्स के बी रहेगा और जो डी पी आई है वो 200 और क्वालिटी ऑटोमेटिक हाई शो कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अच्छी क्वालिटी का यहाँ पर पिक्सल में बन जाता है, तो आप अगर ट्राई करो तो पिक्सल में ही करना, ठीक है। यहाँ पर स्पेशल HPPSC के लिए जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर का साइज़ मांगा है वो मांगा है 3.5 सेंटीमीटर इंटू 4.5 सेंटीमीटर मांगा है, ठीक है। फॉर्मेट रहेगा J P E, J P E G, P N G में रहेगा, ठीक है। तो जो भी आप फ़ोटो अपलोड करोगे वो इसी फॉर्मेट में होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे ही आपने फ़ोटो और सिग्नेचर अपना साइज़ जो है वो चेंज कर, कर लिया तो उसके बाद आपको यहाँ पर वो आके अपलोड कर देना। साइज़ जो है वो साइन का यहाँ पर 10 से 50 के भी है और जो फोटोग्राफ है उसका 10 से 100 के बीच में रहेगा, ठीक है। तो जैसा कि आप इसको फॉलो करोगे तो ये अपलोड हो जाएगा, लेकिन फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। ये जो साइट है वो हर एक एग्जामिनेशन के फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर के लिए सही है, हर एक फॉर्मेट को ये साइज़ को ये एडजस्ट कर देती है, ठीक है। तो जितने भी H P P S C के अंदर पेपर आते हैं, H P S S C के अंदर आते हैं या फिर एस एस सी के आते हैं, सेंट्रल लेवल के आते हैं, बैंकिंग के आते हैं, तो यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और लाइक करके दूसरों के साथ भी शेयर कर दे। Thank you.